आज क्लास 9 के चैप्टर 13 सर्फिस एरिया और वॉल्यूम के 13.2 जो एक्सरसाइस वो स्टार्ट होने जा रहा है इससे पहले मैंने आपको सिलिंडर का कर्व सर्फिस एरिया और टोटल सर्फिस एरिया का जो फॉर्मूला है और सिलिंडर की पूरे बेसिक के बारे में प्रिवेस वीडियो में मैंने पूरी तरह से एक्स्पेंड कर लिया है अगर आपने नहीं देखा होगो तो प्लीज आप उसको check out कर लीजेगा, link में description में दे दूंगी और यहां पे हम question number 1 से start करेंगे कि 13.2 में, जो question number 1 है, वो है क्या और question को समझने के बाद कैसे solve करना है, यह हम इसमें समझेंगे but before starting the video, अगर आप मेरे channel पे नए हैं तो please subscribe किजिए Science and Math Academy को और video पसंद आए, तो like करना बिल्कुल मत भूलिएगा तो start करते हैं video, here, the question is the curved surface area of a right circular cylinder of height 14 cm height given है हमको cylinder का, is 88 cm square यह क्या है curved surface area, तो find the diameter of the base of the cylinder तो उस cylinder का हमें diameter निकालना है तो diameter निकालने के लिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे radius, curve surface area given ही है, height given ही है तो हम formula के according curve surface area का formula क्या होता है 2 pi r h, उस पे put करके हम r का value निकालेंगे और r आ जाएगा, तो उसको हम 2 से multiply कर देंगे diameter हो जाएगा, तो इसको solve करते हैं very easy question, यहाँ पे जो given है पहले हम वो लिख देंगे कि curve surface area of cylinder is 88 cm square and height is 14 cm square तो अब हमें क्या निकालना है, radius तो सबसे पहले हम radius को find करें exactly हमें answer देना है diameter में बट radius को पहले find करेंगे हम तो CSA of cylinder, मैंने formula आपको बता रखा है वो हमें given है 88, बट हम जानते है पूट करेंगे 2 into 22 by 7, pi का value, r हमें पता नहीं h कितना है 14 is equal to 88, तो अब इसे हम solve कर लेते हैं, r का value हमारा आ जाएगा 88 into 7 और नीचे हो जाएगा 2 into 22 into 14 अब हम इसे cut करते हैं, 7 2 जा, यह cut होगा 44, फिर यह 2 से 22 और यहाँ पे 22 तो r का value कितना आ गया, 1 cm easily हमसे पूछा जा रहा है कि diameter of the base of the cylinder तो diameter क्या हो जाएगा, r जो आया है, उसको हम 2 से multiply कर देंगे, मतलब 1 into 2 is equal to 2 cm क्योंकि मैं पता है कि diameter हमेंसा radius का क्या होता है diameter radius का दुगुना होता है, इसलिए हमने हमें यहाँ पर 2 से multiply किया है, तो therefore हमें लिखना होगा कि हमेंस, जो पूछा गया है कि the diameter, the diameter of the cylinder, base of the cylinder is equal to 2 cm answer, तो I hope आपको यह question clear हो गया होगा, क्योंकि क्योंकि काफी easy, इसलिए clear हो भी गया होगा, now next question मैं move करते है, next question क्या है, question number 2, here the question is, it is required to make a closed cylindrical tank of height 1 meter, height हमें given है 1 meter, and the base diameter 140 cm, जो diameter है, base का वो कितना है 140 cm, तो हम लोग diameter से हम लोग radius निकाल लेंगे, और यह meter में है, यह centimeter में है, dimension पर हमेशा ध्यान देना, आपकी दोनों सेम होना चाहिए, height हो, चाहिए radius हो, किसी भी question में, dimensions जो होते हैं, उसका जो units होता है, वो हमेशा same होना चाहिए, यहां meter है, तो यह भी हमें meter में बनाना पड़ेगा, from a metal seat, how many square meters, square meter मतलब clear हो रहा है कि हमारा area है, तो how many square meter of the seat are required for the same, अब यहां समझने वाली बात हो गई, कि ठीक है, area तो निकालना है, हमें seat निकालना है, तो area निकालना है, बट इसमें हमारा curved surface area होगा, यह total surface area होगा, तो ध्यान दो आप, कि make a closed cylindrical tank, cylindrical tank जो है, वो closed, तो यहां पे यह clear हो जा रहा है, कि यह total surface area के बारे में बात किया जा रहा है, तो हम इसे बनाते हैं, सबस्क्राइब क्या given है, यह लिखेंगे हम, यहां दो चीछे हमें given है, height is equal to 1 meter and diameter is 140 cm, तो डाइमेटर अगर 140 है, तो हम उसको divide कर देंगे 2 से, therefore यह कितना हो जाएगा, 70 cm, और 70 cm को meter में convert करना है, तो meter में convert करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें 100 से divide करना होगा, हम clear यहां पे लिख देते है, 0.70 meter, लिख सकते हैं, क्योंकि हमने इसको क्या किया, meter में convert कर दिया, अब हम total surface area का formula लगाएंगे, TSA of cylinder, TSA of cylinder क्या होता है, formula हमारा क्या होता है, 2 pi r h plus r, अब हम इसमें put कर देते हैं, 2 into 22 by 7, r कितना है, 0.70, और यहां h कितना है, 1 plus 0.70, और अब हम इसे solve करेंगे, solve करने से हमारा हो जाएगा, 2 into 22 by 7, into 0.70, और यह हमारा कितना हो जाएगा, 1.7, लिख सकते हैं ऐसा, और हम जब इसे calculate करेंगे, आगे, जो भी है, उसको हम अगर बनाते हैं, तो हमारा यहां पर answer हो जाएगा, यह calculate करने पर, 7.48 meter square, तो हमें क्या है question कि seat requirement, तो हम लिखेंगे Hence, the seat required, seat required to make a, जो चैस पूछा गया है, to make a closed cylindrical, cylindrical tank is 7.48 meter square, पस यही question हम से पूछा गया था, तो I hope आपको यह भी question clear हुआ होगा, और अगर clear हुआ है, तो ठीक है, otherwise कोई भी query है, तो let me know in the comment section, I definitely reply the question यह query, तो यहां पर आपको यह clear हो गया, और आगे हम लोग question number 3 से जो है, वो next video में continue करेंगे, और यहां पर जो भी 13.2 में, जो भी questions है, सारे cylinder से related है, मैं आपको NCRT का full slabers करा रही हूँ, और अभी हमारा ज और इसके बाद मैं जब exam नजदीक आते हैं, तो मैं important question भी आपको देती हूँ, तो please subscribe कीजिए मेरी channel को, thank you, thanks for watching.